Kinnari's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे sabudana khichdi.
vrat या उपवास में जब भी कुछ खाना बनाने की सोचते हैं तो sabudana ki khichdi सबकी पहली पसंद होती है। जनरली हम sabudana की खिचड़ी कढ़ाई में बनाते हैं, जो ढंग से खिली खिली नहीं बनती और ठंडी हो जाने के बाद तो बिल्कुल ही चिपक जाती है। जिस तरीके से sabudana की खिचड़ी की लारी पे स्टीम करके खिचड़ी बनाई जाती है, उसी तरीके से मैं आपको खिचड़ी बनाना सिखाऊँगी, जिससे बहुत ही अलग तरीके की sabudana की खिली खिली खिचड़ी बनेगी, जो बिल्कुल ही चिपचिपी नहीं रहेगी। sabudana khichdi बनाने के लिए हम पैकेट का sabudana इस्तेमाल करेंगे। इस तरह से एक ही पैकेट के एक ही जात के sabudana इस्तेमाल करने से sabudana भिगोने में आसानी रहती है। सबसे पहले एक कप sabudana को पानी से अच्छे से धोकर उसके ऊपर आया हुआ सफ़ेद पानी निकाल देंगे। sabudana को अच्छे से मसल कर धोने से sabudana के ऊपर रहा स्टार्च पानी में भीग कर निकल जाता है। इस पानी को हम छान कर निकाल देंगे। इसी तरह से sabudana को दो और बार धो लेंगे। sabudana में डेढ़ गिलास पानी डालकर ढककर भिगोने के लिए दो घंटे के लिए साइड में रख लेंगे। ये देखिए, sabudana अच्छे से भीग कर तैयार हो गया है। sabudana फूलकर डबल हो गए हैं। sabudana सफेद मोतियों के दाने के जैसे खिले खिले लग रहे हैं। ऊपर के जो sabudana है वो बहुत ही अच्छे से भीग गए हैं। ये देखिए, इनमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। नीचे के जो sabudana है उनमें हल्का सा, ज्यादा नहीं, इनमें बहुत ही कम भेज दिख रहा है। बाउल के अंदर नीचे रहे sabudana के अंदर का भेज कम करने के लिए इन्हें कपड़े के ऊपर फैला लेंगे। sabudana को ढककर 30 मिनट के लिए साइड में रख लेंगे। ये देखिए, sabudana बहुत ही परफेक्ट लग रहा है। इनमें रहा हल्का सा भी मॉइस्चर अब नहीं रहा। sabudana एकदम खिले खिले है। sabudana को एक मोटे तले वाली पतीली के अंदर निकाल देंगे।
sabudana के अंदर आधा कप मूंगफली डालेंगे। मूंगफली सेक कर मिक्सर जार में दरदरा पीस लिया है। ज़्यादा मूंगफली डालने से sabudana स्वादिष्ट बनते हैं। मूंगफली में रहा नटी टेस्ट खिचड़ी को और भी टेस्टी बनाता है। sabudana को साइड में रख लेंगे। अब हम sabudana में डालने के लिए आलू का तड़का बनाएँगे, जिसके लिए एक पैन में मध्यम आंच पे तेल गरम करेंगे।
तेल गरम होते ही तिल और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तिल की जगह या तिल के साथ आप जीरा भी डाल सकते हो। जीरा जो है वो बाद में जाके थोड़ा कड़क हो जाता है, इसलिए मुझे तड़के में तिल डालना ही पसंद है। स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे, साथ में एक उबला हुआ आलू डालकर मिला लेंगे। अगर आपके पास उबला हुआ आलू नहीं है और आलू डालना चाहते हो तो कच्चे आलू के छोटे-छोटे टुकड़े करके उसे 50% तक पका ले। आधा कच्चा आलू खिचड़ी स्टीम करते वक्त sabudana के साथ ही पक जाएगा। किशमिश और काली मिर्च का पाउडर डालकर मिला लेंगे। अगर आप टमाटर डालना चाहते हो तो टमाटर के टुकड़े करके आधा पकने तक पका ले। टमाटर भी खिचड़ी स्टीम करते वक्त sabudana के साथ ही पक जाएगा। खिचड़ी को चटपटा करने के लिए शक्कर और नींबू का रस डालकर मिलाएंगे। मीठे नीम के पत्ते डालकर मिला लेंगे। sabudana के लिए तड़का लगाकर मसाला तैयार है। मसाले को टेस्ट करके देख ले, अगर कोई चीज़ कम लगे तो उसे डालकर मिला ले। आलू के मसाले को sabudana के अंदर अच्छे से मिला लेंगे। sabudana और आलू के तड़के को अच्छे से मिक्स करना है। तड़के में रहे मसालों का हर एक दानों में फ्लेवर आ जाना चाहिए। वैसे तो हमने आलू के मसाले के अंदर नींबू डाला हुआ है, लेकिन अगर थोड़ा सा नींबू sabudana के अंदर भी डाल दिया जाए तो sabudana और भी खिले-खिले बनते हैं। sabudana के बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे, जिससे sabudana चारों ओर इवनली पक जाएंगे। स्टीमर हमने पहले से ही तैयार रखा हुआ है। एक बड़े तपेले के अंदर स्टील का स्टैंड रख के डेढ़ ग्लास पानी गर्म किया है। उसी के अंदर sabudana का ये बर्तन हम पकने के लिए रखेंगे। आप चाहे तो इडली कुकर या इडली स्टीमर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तपेले को ढककर 20 मिनट sabudana को पकाना है। यहाँ गैस को हमने लो टू मीडियम आंच पर ही रखा हुआ है। शुरू के 10 मिनट sabudana को बिल्कुल ना खोलें। उसके बाद आप sabudana को खोलकर देख सकते हैं। अब हम sabudana को खोलकर देखते हैं।
शुरू में साबूदाना हल्के से चिपके हुए लगते हैं, लेकिन अच्छे से स्टर करने से साबूदाना खिल जाएगा। साबूदाना को और 10 मिनट तक पकने देंगे। 20 मिनट होते ही गैस का स्विच बंद कर लेंगे और इसे 10 या 15 मिनट ऐसे ही रहने देंगे। अब हम साबूदाना को खोलकर देखते हैं। परफेक्ट खिचड़ी बनकर तैयार है। साबूदाना के दानों में बहुत ही अच्छी ट्रांसपेरेंसी आ गई है। साबूदाना के दाना ना ही ज़्यादा गले हुए हैं और ना ही ज़्यादा कच्चे हैं। जितना हो सके उतना अच्छे से स्टर कर ले। खिचड़ी को हम मार्केट में मिलती है उस तरह की खिचड़ी की तरह तैयार करेंगे। खिचड़ी को एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। खिचड़ी के अंदर थोड़ा सा चिवड़ा, केले की वेफर और आलू की वेफर डालकर मिलाएँगे। चिवड़ा और वेफर डालकर मिलाई हुई खिचड़ी बच्चे बड़े ही शौक से खाते हैं और खिचड़ी बहुत ही स्वादिष्ट भी लगती है। वेफर्स को टुकड़ों में तोड़ लेंगे। इससे बहुत ही टेस्टी मिक्सर बन जाएगा। खिचड़ी के अंदर थोड़े से अनार के दाने डालकर मिला ले। इससे खिचड़ी बहुत ही खूबसूरत और टेस्टी लगती है। तैयार है मार्केट जैसी खिली खिली sabudana khichdi. ये खिली खिली भाप में पकाई हुई साबूदाना की खिचड़ी बनकर तैयार है। चटपटी और टेस्टी साबूदाना की खिचड़ी सर्विंग बाउल में सर्व करेंगे। आशा है sabudana khichdi बनाने की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। खिचड़ी को vrat या upvas में बनाकर जरूर से खाएं। ऐसी और नई रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी। आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी।
आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी। आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी। आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी। आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी।